22 साल बाद एक बार फिर Congress में अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हो रहा है, जिसकी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और सुबह 10 बजे से मतदान शुरू हो गया है। आज मतदान होने के बाद 19 अक्टूबर को नतीजे घोषित हो जाएंगे। पार्टी के केंद्रीय चुनाव प्राधिकरण के अध्यक्ष मधुसूदन मिस्त्री ने एआईसीसी कार्यालय में Congress अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए मतदान शुरू होने से पहले अंतिम जांच की थी, जिसके बाद मतदान शुरू हुआ। तो अब तक किस किस ने किया मतदान, आइए देखते हैं रिपोर्ट में। देश की मुख्य विपक्षी पार्टी Congress के लिए आज अहम दिन है, क्योंकि आज Congress अध्यक्ष पद के लिए वोटिंग हो रही है। आज दोनों उम्मीदवार Mallikarjun Kharge और Shashi Tharoor की किस्मत पिटारे में बंद हो जाएगी। दोनों की किस्मत का फैसला 19 अक्टूबर को होगा। उस दिन Congress को नया अध्यक्ष मिलेगा, जिसके नेतृत्व में पार्टी आगामी विधानसभा और 2024 में आम चुनाव लड़ेगी। खास बात यह है कि 22 साल बाद Congress में अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हो रहा है। Congress के एक सौ सैंतीस साल के इतिहास में अध्यक्ष पद के लिए छठी बार चुनावी मुकाबला हो रहा है। वोटिंग के लिए देश भर में 40 केंद्रों पर अड़सठ बूथ बनाए गए हैं, जहां सुबह 10 बजे से वोटिंग शुरू हो चुकी है और शाम 4 बजे तक वोटिंग होगी। Congress अध्यक्ष पद के लिए करीब अट्ठानवे सौ मतदाता, जो Congress के प्रदेश प्रतिनिधि हैं, दोनों उम्मीदवारों में से एक के लिए मतदान करेंगे। वहीं मतदान के लिए bharat jodo yatra के यात्रियों के लिए अलग व्यवस्था की गई है और यात्रा में एक कैंप बनाया गया है, जिसमें rahul gandhi और करीब 40 मतदाता मतदान करेंगे। मतदान के बाद मतपेटियों को दिल्ली लाया जाएगा। Congress नेता पी चिदम्बरम ने सबसे पहले एआईसीसी में वोट किया। वहीं Jairam ramesh Congress अध्यक्ष पद चुनाव के उम्मीदवार खड़गे ने बेंगलुरु में और थरूर ने तिरुवनंतपुरम स्थित प्रदेश Congress कार्यालय में अपना वोट दिया। वहीं Congress के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह, priyanka gandhi समेत सीडब्ल्यूसी के सदस्य 24 अकबर रोड स्थित Congress मुख्यालय में बने बूथ में मतदान कर रहे हैं और दूसरे मतदाता भी पूरे उत्साह के साथ वोटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। db live ki report.